हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pharmacy Classes में। आज से हम लोग बिल्कुल नया सब्जेक्ट medicinal chemistry के बारे में स्टडी करने जा रहे हैं, जिसमें बी फार्मेसी पीसीआई सिलेबस के अकॉर्डिंग फिफ्थ सेमेस्टर में medicinal chemistry के अंदर जो हमारा फर्स्ट यूनिट है उसके अंदर हमें histamine के बारे में स्टडी करना है। इस वीडियो में हम लोग histamine के बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट को क्लियर करेंगे। मतलब सबसे पहले हम ये जानेंगे कि histamine होता क्या है और उसके थोड़े से फार्माकोलॉजी पार्ट देखेंगे ताकि हमारे medicinal chemistry में इसको पढ़ते समय किसी प्रकार की कठिनाई ना हो। Histamine एग्जाम्पल है ऑटोकॉइड्स का। आइए हम सबसे पहले ये जानते हैं कि ऑटोकॉइड्स क्या होते हैं, उसके बाद हम ये जानेंगे कि histamine किसे कहते हैं। ऑटोकॉइड एक ग्रीक वर्ड है। ऑटोकॉइड्स दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, फर्स्ट ऑटोस, सेकंड एकोस। ऑटोस का अर्थ होता है सेल्फ, वहीं बात करें एकोस का तो उसका अर्थ होता है हीलिंग सबस्टेंस। हमने ये तो जान लिया कि histamine एग्जाम्पल होता है ऑटोकॉइड्स का, लेकिन सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ऑटोकॉइड्स होते क्या हैं। तो आइए छोटा सा एक इंट्रोडक्शन लेते हैं कि ऑटोकॉइड्स होता क्या है। ऑटोकॉइड्स एक डाइवर्स सब्सटेंस होता है, होता है जिसका प्रोडक्शन हमारे बॉडी में वाइड वैरायटी के सेल्स से होता है। ऑटोकॉइड्स बायोलॉजिकल एक्टिव सब्सटेंस होता है, लेकिन ये हमारे बॉडी पे जनरली लोकल एक्शन शो करता है। लोकल एक्शन कहने का अर्थ ये है कि इसका जहाँ पे सिंथेसिस होगा वहीं पे ये अपना एक्शन शो करके और इसका डिसोसिएशन हो जाएगा और ये हमारे बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। Histamine जो कि एक एग्जाम्पल है ऑटोकॉइड्स का, जिसे हम लोकल हार्मोन के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसका जहाँ पे सिंथेसिस हुआ वहीं पे वो अपना एक्शन शो करके और उसका डिसोसिएशन हो गया और वो हमारे बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो गया। यही कारण है कि हम histamine या फिर ऑटोकॉइड्स को लोकल हार्मोन कहते हैं। जैसा कि मैंने बताया, histamine जो कि एक एग्जाम्पल है ऑटोकॉइड्स का, ये एक लोकल हार्मोन होते हैं और ये डिफरेंट होते हैं हार्मोन से। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा दो इम्पोर्टेंट वे के द्वारा कि किस प्रकार लोकल हार्मोन डिफरेंट होते हैं हार्मोन से। आप अपने डिस्प्ले पे इस डिवीजन को देख पा रहे होंगे, इसमें हमने एक तरफ लोकल हार्मोन को रखा है तथा दूसरी तरफ हार्मोन को रखा है। इन दो डिवीजन करने से हम आसानी से समझ पाएंगे कि कैसे लोकल हार्मोन डिफरेंट होता है हार्मोन्स के द्वारा। लोकल हार्मोन की बात करें तो इसका प्रोडक्शन हमारे बॉडी में वाइड वैरायटी के सेल्स से होता है, लेकिन वहीं बात करें हार्मोन्स की तो इसका प्रोडक्शन हमारे बॉडी में किसी स्पेसिफिक सेल्स के द्वारा होता है। जैसे एग्जांपल लिया जाए हार्मोन की, तो ये स्पेसिफिक सेल्स के द्वारा होता है। मतलब अगर हमारे बॉडी में ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन हो रहा है तो वो स्पेसिफिक सेल्स के द्वारा होता है, जैसे पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन होता है और किसी भी हमारे बॉडी में सेल्स के द्वारा ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन नहीं होता है। तो ये डिफरेंस होता है हार्मोन्स में। वहीं बात करें लोकल हार्मोन में, तो लोकल हार्मोन उन सारी सेल्स से उसका प्रोडक्शन होता है जिसमें मास्ट सेल प्रेजेंट होते हैं। वहीं लोकल हार्मोन की एक्शन की बात करें तो इसका जहाँ पे सिंथेसिस होता है वहीं पे ये अपना एक्शन शो करता है और वहीं पे इसका डिसोसिएशन हो जाता है और ये हमारे बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाता है। मतलब इसका जहाँ पे सिंथेसिस हुआ, एक्शन शो किया और वहीं पे इसका डिसोसिएशन हो गया, ये हमारे बॉडी में सर्कुलेटरी सिस्टम के द्वारा हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट में जाकर अपना एक्शन शो नहीं करता है। यही कारण है कि इसे लोकल हार्मोन के नाम से जानते हैं। वहीं हार्मोन की बात करें तो इसका प्रोडक्शन हमारे बॉडी में किसी स्पेसिफिक सेल्स के द्वारा होता है, स्पेसिफिक हार्मोन का प्रोडक्शन जो हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में जाकर हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट में पहुंचकर अपना एक्शन शो करता है। मतलब जैसे हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा सेक्रेशन हुआ हमारे ग्रोथ हार्मोन का और वो हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम के द्वारा पहुंचकर हमारे डिफरेंट बॉडी पार्ट में पहुंचा और वहां पे एक्शन अपना शो किया। तो ये बेसिक डिफरेंट होता है लोकल हार्मोन एवं हार्मोन में। ये हार्मोन जहाँ पे इसका सिंथेसिस हुआ उससे ये दूर जाकर अपना एक्शन शो कर रहा है। हमने ये तो जान लिया कि histamine एग्जाम्पल है एक ऑटोकॉइड्स का, लेकिन हम ये जानते हैं कि ऑटोकॉइड्स का क्लासिफिकेशन क्या है, ये कितने प्रकार के होते हैं और किस क्लासिफिकेशन के अंदर हमारा histamine आता है। तो आइए सबसे पहले हम ऑटोकॉइड्स के क्लासिफिकेशन के बारे में स्टडी करते हैं। ऑटोकॉइड्स को उसके क्लासिफिकेशन के अंदर चार भागों में डिवाइड किया गया है। First amine autocoids, second lipid autocoids, third peptide autocoids एवं fourth cytokinase autocoids. Amine autocoids को फर्दर दो भागों में डिवाइड किया गया है, फर्स्ट histamine एवं सेकंड सेरोटोनिन। तो हम जान गए कि जो हमारा histamine है ये एमीन ऑटोकॉइड्स के अंदर आता है, जो कि एक एग्जाम्पल होता है ऑटोकॉइड्स का। Histamine दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, हिस्टा और एमीन। हिस्टा का अर्थ होता है टिश्यू एवं एमीन ग्रुप इसके स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होता है, इसलिए इसे histamine कहते हैं। और हिस्टा एमीन आपस में मिलकर histamine का फॉर्मेशन करते हैं, इसलिए इसे टिश्यू एमीन के नाम से भी जानते हैं। Histamine को हम लोग टिश्यू एमीन भी कहते हैं। Histamine के डेवलपमेंट मास्ट सेल्स के ग्रैनुल्स में होता है, साथ ही नॉन मास्ट सेल भी histamine का प्रोडक्शन करते हैं हमारे बॉडी में। तो हम कह सकते हैं कि histamine का प्रोडक्शन हमारे बॉडी में मास्ट सेल्स एवं नॉन मास्ट सेल्स में होता है। आइए कुछ एग्जांपल देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में कि कौन-कौन से मास्ट सेल्स हैं और कौन से नॉन मास्ट सेल है जिसके अंदर histamine का प्रोडक्शन होता है हमारे बॉडी में।
जैसा कि मैंने बताया, histamine का डेवलपमेंट हमारे बॉडी में दो तरह के सेल्स में होता है। एक ऐसे सेल्स जहां मास्ट सेल्स रिच होता है एवं एक नॉन मास्ट सेल्स। आप अपने डिस्प्ले पे दो डिवीजन देख पा रहे होंगे। फर्स्ट डिवीजन में हम उनको मेंशन करेंगे जो टिश्यू में मास्ट सेल्स रिच होते हैं एवं सेकंड डिवीजन है नॉन मास्ट सेल के लिए, अर्थात हम उनको मेंशन करेंगे जिनके टिश्यू में मास्ट सेल्स प्रेजेंट नहीं होता है, फिर भी वह histamine का प्रोडक्शन करते हैं हमारे बॉडी में। आइए अब हम सबसे पहले हम अपने फर्स्ट डिवीजन को देखते हैं। हमारे फर्स्ट डिवीजन में उनको मेंशन करने जा रहे हैं जिनके टिश्यू में मास्ट सेल्स रिच होता है, जिसमें फर्स्ट है गैस्ट्रिक म्यूकोसा, जिसमें मास्ट सेल्स प्रेजेंट होते हैं और ये histamine का प्रोडक्शन करता है। Second intestinal mucosa, third skin, fourth liver, fifth lungs, six placenta. ये जितने भी मैंने बताया इनके टिश्यू में मास्ट सेल्स प्रेजेंट होता है और ये histamine का प्रोडक्शन करते हैं हमारे बॉडी में। आइए अब हम अपने सेकेंड डिवीजन को देखते हैं, जिसमें हमने रखा है नॉन मास्ट सेल्स, अर्थात उनके टिश्यू में मास्ट सेल्स प्रेजेंट नहीं होता है, फिर भी ये histamine का प्रोडक्शन करते हैं हमारे बॉडी में, जिसमें फर्स्ट एग्जांपल है brain, second epidermis, third growing region of body. इनमें इनके टिश्यू में मास्ट सेल्स प्रेजेंट ना होने के बावजूद भी ये हमारे बॉडी में histamine का प्रोडक्शन करते हैं, इसलिए हम इन्हें नॉन मास्ट सेल के कैटेगरी में रखे हैं, क्योंकि इनके टिश्यू में मास्ट सेल्स प्रेजेंट ना होने के बावजूद भी ये histamine का डेवलपमेंट कर रहे हैं हमारे बॉडी में। आइए अब हम इस ग्राफ की मदद से देखेंगे कि किस प्रकार histamine का फॉर्मेशन होता है हमारे सेल्स के अंदर, मतलब कौन-कौन से रिएक्शन इन्वॉल्व होते हैं जिससे histamine का फॉर्मेशन होता है और ये histamine किस प्रकार हमारे सेल्स में कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करता है, अर्थात किस प्रकार स्टोर रहता है और इसका सेक्रेशन अर्थात रिलीज कब होगा। तो इसके सारे बेसिक कंसेप्ट हम इस ग्राफ की मदद से समझेंगे। हमारे सेल्स के अंदर जब एल हिस्टिडीन का डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन होता है तो histamine का फॉर्मेशन होता है। इस स्टेप में, इस स्टेप में एक एंजाइम इन्वॉल्व होता है जिसका नाम है हिस्टिडीन डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम। इस एंजाइम की उपस्थिति में हमारा एल हिस्टिडीन चेंज हो जाता है histamine में। ये सारी प्रोसेस हमारे सेल्स के अंदर हो रही है। जो हमारा histamine है ये स्टोर रहता है mast cells and non mast cells में। हमारे बॉडी में mast cells and non mast cells में histamine स्टोर रहता है एक कॉम्प्लेक्स के रूप में। इसमें हिपेरिन के साथ एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करता है histamine, जिसे हम हिपेरिन histamine प्रोटीन कॉम्प्लेक्स के नाम से जानते हैं, जिसमें हमारा histamine स्टोर रहता है।